यूएस में इंपॉर्टेंट इन्फ्लेशन का प्रिंट आया था, हमारा जीडीपी आया था, फिर वीकेंड पे हमारा जीएसटी नंबर आया था, सब पे रिएक्ट करना है, सब पे आके डिस्कशन करेंगे। प्लस आज क्योंकि मंडे है, बैंकेक्स की निफ्टी मिड कैप सिलेक्ट की एक्सपायरी है। आज एक दोपहर में कैबिनेट मीट शेड्यूल्ड है और ऑटो नंबर्स पे रिएक्शन चल रहे होंगे, कई सारे आ चुके हैं, कई सारे आज भी आने हैं, तो एक्शन पैक्ड दिन और स्क्रीन आपको देखने को मिलेगी। लेकिन सबके बीच में गिफ्ट निफ्टी कह रहा है एकदम फ्लैट ओपनिंग, तो फ्राइडे का जहाँ क्लोज था उसी के इर्द गिर्द शायद आज सुबह शुरुआत होती हुई नजर आएगी। ऐसे में ग्लोबल समीकरण बैठ कैसे रहे, एशिया ऐसे ही मिला जुला कामकाज कर रहा है। सुबह तो वैसे ज्यादातर लाल था, फिलहाल फिलहाल फ्लैट और हरे के बीच में है ये देखिए, लेकिन मिला जुला कामकाज एशिया में। यूएस का हैंडओवर बढ़िया था, जाते जाते डाउ में अच्छी तेजी बनी और कहां दबाव में 200 पॉइंट, कहां 200 पॉइंट मजबूती के साथ बंद हुआ। तीनों बेंचमार्क्स आधे से एक सवा परसेंट मजबूत थे और आज सुबह के फ्यूचर्स एज वी स्पीक इस समय हल्के लाल निशान में, पर यह बाजार आज यूएस का खुलना नहीं है। लेबर डे के चलते यूएस मार्केट छुट्टी पे है, तो ये क्यूज जो है कल के हैं, तो इस पे बहुत ज्यादा रीड थ्रू करने की आज जरूरत है नहीं। ऐसे में निचोड़ है कैसा वो इन्फ्लेशन का प्रिंट ग्लोबली आज क्या क्या हुआ, प्रोड्यूसर साहब हेडलाइन में क्रूड रूट की भी चर्चा कर गए थे, क्या हो रहा है, हमारा हैंडओवर है कैसा? Good morning.
Good morning Ashish. Handover बिल्कुल बढ़िया है, कोई कोई प्रॉब्लम नहीं। यूएस के मार्केट को अगर आप देखें तो वहाँ इंतजार हो रहा था पीसी कोर इंडेक्स का आएगा क्या आएगा, तो वो जो एक्सपेक्टेशन थी उससे नरम आया है और 2.6 परसेंट वाई वाई बेसिस पे है, जो कंसेंसस था 2.7 उससे नीचे है, तो ये बहुत पॉजिटिव है। और फेड की बैठक से पहले ये सबसे इंपॉर्टेंट डेटा था जो आ गया। अब कोई बहुत महत्वपूर्ण डेटा आना नहीं है, अब वो 12 तारीख के आसपास वो इन्फ्लेशन का आएगा, लेकिन वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं होगा इसके सामने। तो एक तरीके से बिल्कुल रनवे क्लियर है कि रेट कट के लिए आप तैयारी करें। इसलिए यूएस का मार्केट भी शुक्रवार को बहुत बढ़िया रैली बना के बंद हुआ है। एस एन पी अगर आप देखें तो छप्पन पॉइंट चला, ये उसकी हिस्ट्री का सेकंड डे था जब इतनी बड़ी रैली एक दिन में उसने बनाई है। तो और वीकली देखो, मंथली देखो, लगातार वहाँ पे भी तेज़ी बनी। तो ये एक इंटरेस्टिंग जंक्शन पर यूएस मार्केट पहुँच गया है। क्रूड ने भी सपोर्ट किया, क्रूड भी गिरा, अब छिहत्तर डॉलर पे ब्रेंट आ गया है। बहुत ही इंटरेस्टिंग है क्योंकि दो रीजन से गिरा है। एक तो है कि चीन की तरफ से डिमांड काफ़ी कम हो रही है और दूसरा अक्टूबर की बैठक में क्या वाकई प्रोडक्शन बढ़ेगा जो दो साल से कट कर रखा है। अब इस डर में क्रूड नीचे जा रहा है। हालांकि प्रोडक्शन कट दोबारा रिवाइज होने की ज़रूरत नहीं है कि प्रोडक्शन बढ़ेगा, शायद मेंटेन होगा, लेकिन फिर भी क्रूड नीचे आ गया है। तो ये दूसरा बड़ा एक पॉजिटिव था। तीसरा, चाइना में आप देखें तो वहाँ का जो मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई है वो 50 के नीचे चला गया, ठीक ठाक तरीके से 49.1 पे है। तो इसीलिए क्रूड में भी नरमी आई है क्योंकि डिमांड बहुत कम रहने की संभावना है। एक इंटरेस्टिंग पॉइंट आशीष ये देखने को मिला कि दुनिया के तीन मार्केट जो है वो अलग अलग हो गए, मतलब उन्होंने अपने को एक दूसरे से अलग कर लिया है, डिवोर्स हो गया सबका। यूएस वाले को चाइना की कोई चिंता नहीं, चीन वालों को यूएस की कोई चिंता नहीं, और भारत को उन दोनों की चिंता नहीं। तो सब मार्केट अपने अपने हिसाब से अलग चल रहे हैं। ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है यहाँ पे। तो अब चीन दुनिया की सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी है, अगर वहाँ पे इतनी बड़ी प्रॉब्लम हो रही है तो दुनिया में प्रॉब्लम होनी चाहिए, लेकिन किसी को कोई फ़र्क नहीं है, सब अपने अपने देख रहे हैं। यूएस में तेज़ी हो या जो भी हो, उससे और दूसरे मार्केट में कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। तो भारत के लिए क्या अच्छा है कि यूएस मार्केट अगर आप देख रहे हैं उधर तो वो अच्छा है, और क्रूड हमारे लिए सबसे पॉजिटिव जो कि इस समय छिहत्तर पे आ गया। तो मुझे लगता है ये इंटरेस्टिंग है। जीएसटी नंबर भी बढ़ गया है, जीडीपी थोड़ा सा नरम है लेकिन बाकी ठीक ठाक मुझे लग रहा है। तो, तो क्यूज़ के हिसाब से दिन अच्छा, कोई दिक्कत नहीं अभी।
क्यूज के हिसाब से दिन अच्छा है भाई, ऐसी कोई दिक्कत नहीं। यूएस का हैंडओवर बढ़िया है, कच्चा तेल अगर हमारे लिए इंपॉर्टेंट है तो बहुत कूल ऑफ हो गया है, और हमें नेट तगड़े इंपोर्टर, जिस चीज़ को इंपोर्ट कर रहे हैं वही तीन डॉलर सस्ती हो गई है, तो इस सेंटिमेंटली वो भी पॉजिटिव है। पर फिर भी गिफ्ट निफ्टी सदा सदा सा शुरुआत कर रहा है, ऐसे इंडिकेशंस एटलीस्ट अब तक के। ऐसे में ये जो 12 Sessions ऑन द ट्रॉट, यानी हर दिन पिछले 12 कारोबारी सत्रों से मजबूती जो देखने को मिली है, उसके बाद सेटअप कैसा खड़ा हुआ है पहले वो जान लेते हैं, उसके बाद सेशन की डिटेलिंग पे चलेंगे, आज के अप्रोच पे चलेंगे। कैसा लग रहा है अब सेटअप? मजा आ रहा है वैसे स्क्रीन देख।
हाँ मज़ा आ रहा है, लेकिन देखिए क्या होता है कि लगातार इतना आपने मज़ा एंजॉय कर लिया, आप थोड़ा सा उसको साइड पे बैठिए, थोड़ा सा प्रॉफिट लेके। अब मैं नेगेटिव नहीं हूँ मार्केट पे, मैं बस ये चीज़ कहता हूँ कि मैं एक जो है ना एक फीलिंग आ रही होती है कई बार कि अब मार्केट में बहुत ज़्यादा वन वे रैली हो गई है तो थोड़ा सा शायद कंसोलिडेशन की मार्केट को ज़रूरत है।
हम्म।
एक तरीका होता है कि स्टॉप लॉस लगाते रहिए, ठीक है ना, वो मैं लगातार कह रहा हूँ कि स्टॉप लॉस लगाते रहिए तो वो एक अप्रोच हो जाएगी। सेटअप क्यों ओवरबॉट है, पहले तो वो नंबर्स पर आते हैं। एफ I S ने अब कैश में बड़ी बाइंग शुरू कर दी है, पाँच हज़ार करोड़ की बाइंग आई है फ्राइडे को। अब आप कहेंगे कि अब एफ I S बाय कर रहे हैं तो उसमें बुराई क्या है? बिल्कुल बुराई नहीं है, लेकिन क्या है ना, ये ध्यान रखिए ये हॉट मनी है, ये आती भी बहुत तेज़ी से जाती भी बहुत तेज़ी से। इस समय इनको मार्केट में, अब इंडियन मार्केट में मोमेंटम लग रहा है तो ये बाय कर रहे हैं। अगर मोमेंटम फिजल आउट हुआ तो ये सेल भी उतनी एग्रेसिवली करेंगे। और सामने अब डी I S ने सेल करना शुरू कर दिया क्योंकि उनको ज़रूरत नहीं है। अच्छा, डी I S के पास ऑलरेडी कैश बहुत हो गया, दो लाख करोड़ का म्यूचुअल फंड के पास कैश है इस समय, और अगर ये एफ I इस तरीके से बाय करते रहे तो ये कैश और बढ़ जाएगा यहाँ पर। फिर एक पैसा लगाएंगे कहाँ, ये भी एक इंटरेस्टिंग चीज़ होगी। तो इसके लिए मार्केट में बहुत ज़्यादा नेगेटिव नहीं है हम, ये नहीं है कि, कि मैं मार्केट में नेगेटिव हूँ, नहीं नहीं, मार्केट में मैं बहुत पॉजिटिव हूँ। मेरा तो ये मानना है, और वो जो मैंने बात की थी टू सेवन टू सेवन टू की, वो भी इंटैक्ट है, ठीक है, दोनों चीज़ों में लेकिन फ़र्क होता है। एक होता है कि भाई आप ऐसा थोड़ा ना कि कल ही आ जाएगा वो लेवल, हो सकता है एक बार बीच में पहले चार सौ पाँच सौ पॉइंट करेक्ट हो जाए, उसके बाद आ जाए। इसके लिए तो सेटअप थोड़ा ओवरबॉट है। इंडेक्स फ्यूचर्स में भी बाइंग है, बाईस सौ छिहत्तर करोड़ के इंडेक्स फ्यूचर्स में बाइंग है। और देखिए अगर एक्सपायर नई सीरीज के पहले दिन स्टॉक फ्यूचर्स में अगर चार हज़ार करोड़ की बाइंग हो ना, वो मार्केट बहुत ही रिस्की हो जाती है। अगेन मैं बार बार चीज़ों को तोल मोल के बोलता हूँ। सीरीज का पहला दिन है, मार्केट इतना तेज़ चल रही है, सब कुछ है, आप स्टॉक फ्यूचर्स खरीदेंगे क्यों? नॉर्मली तो स्टॉक फ्यूचर्स आप बेचेंगे ना, क्योंकि आप आर्बिट्राज पोजीशन बनाते हैं, कैश में खरीदते हैं, फिर में बेचते हैं, सबकी कॉस्ट ऑफ कैरी बहुत ज़्यादा होती है। लेकिन यहाँ पर आप पहले दिन में स्टॉक फ्यूचर्स में चार हज़ार करोड़ की बाइंग कर रहे हैं, ये मार्केट को एक्सट्रीमली ओवरबॉट बनाता है और ये मार्केट को रिस्क से थोड़ा सा दूर कर देता है। इसके लिए ये मेरा एक पॉइंट था। विद इन इंडेक्स फ्यूचर्स अगर आप देखेंगे तो साढ़े आठ सौ करोड़ की बैंक निफ्टी में बाइंग हुई है, तेरह सौ करोड़ की निफ्टी में बाइंग हुई है और अब लगातार आठ दिन से यहाँ पर इंडेक्स फ्यूचर्स में बाइंग हो रही है और तीन दिन से तो चार, चार पाँच दिन से लगातार ये बड़ा नंबर है, दो हज़ार तीन हज़ार करोड़ से कम एक भी दिन नहीं है जहाँ पर इस तरीके की बाइंग हुई हो। और एक चीज़, सीरीज़ के पहले दिन आप पहले ही लॉन्ग पोजीशन से आपने शुरुआत की थी, हमने बात की थी कि लॉन्ग रोल ओवर सबसे ज़्यादा हुआ है, उसके बाद आपने पहले दिन पच्चीस हज़ार लॉन्ग और ऐड कर दिए और जो बचे कुछ आठ शॉर्ट्स थे उसमें आठ हज़ार कम कर दिए। अब आप लॉन्ग शॉर्ट देखिए, वो जो ग्राफ बिरू भेजते हैं, अगर आप चार्ट के फॉर्मेट में देखें तो वापस एकदम से देखिए कैसे सर्ज आया, और अगर आप टेबुलर फॉर्मेट में भी देखेंगे अब हम वापस 72% नेट लॉन्ग पर आ गए, दो लाख तिरालीस हज़ार contract first day of the series. Again मैं बार बार एक चीज़ बोल रहा हूँ, मार्केट ओवरबॉट है इसका मतलब ये नहीं कि मार्केट गिरेगा, लेकिन मार्केट ओवरबॉट हो और अगर कोई नेगेटिव न्यूज़ आ जाए तो मार्केट ज़्यादा गिर जाता है। इसके लिए मैं आज जो खैर सेटअप को कह रहा हूँ कि थोड़ा सा स्लाइटली ओवरबॉट लग रहा है मुझे। इवन कॉल लॉन्ग और कॉल शॉर्ट आप देखेंगे तो जितने कॉल लॉन्ग है उसकी जस्ट आधी कॉल शॉर्ट है, तो ये भी आंकड़ा थोड़ा सा एक ओवरबॉट है। पुट कॉल रेशियो भी थोड़ा एलिवेटेड है, 1.41 पर हो गया। एक चीज़ मैं हमेशा कहता हूँ, 1.4, 1.5 की पुट कॉल रेशियो पे आप फ्रेश बाय नहीं कर सकते। आ, ये जोन होता है थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग करने का। बैन में भी पहले दिन ही एक स्टॉक आ गया बलरामपुर चीनी, वो तो लग ही रहा था खैर कि जिस तरीके से फ्राइडे के मूव आ रहे थे कि बलरामपुर चीनी आ जाएगा बैन में। तो सेटअप ओवरबॉट है, मार्केट वीक नहीं है लेकिन सेटअप ओवरबॉट है। इसके लिए मैं इन लेवल्स पर थोड़ा सा कॉशियस हूँ। वैसे भी नई सीरीज की शुरुआत है, एक बार देख लें, दो दिन बारह दिन की रैली कराई है, एक दिन की अगर रैली मिस भी होगी ना मुझे कोई तकलीफ नहीं है। मैं तो मतलब हमेशा बोलता हूँ कि भाई बारह दिन से रैली चल रही है ना, रोज़ रैली हमने बात की है, एक दिन अगर चलिए तेरहवें दिन हो भी गई, अगर मिस भी होगी तो कोई बुराई नहीं है। आज थोड़ा सा कॉशियस रहें।
थोड़ा सा कॉशियस रहने का दिन। <clears throat> आइए निफ्टी आपकी स्क्रीन पर रखता हूं। फ्राइडे का ट्रेडिंग सेशन भी बढ़िया था। बारह।